नमस्कार दोस्तों आई एस प्राइंट में आपका स्वागत है मैं हुदकर सिंग आज हम बात करने वाले हैं निजी कोचिंग के ओधारणा पर सबसे पहले बात करते हैं कि चर्चा में क्यों हैं राष्टी सांखे की संगठन NSO की रिपोर्ट के अनुसार भारत में पाच में से एक छात्र निजी कोचिंग के साथ इसकूली सिच्छा को पूर्ण करता है जून 2017 और जुलाई 2018 के बीच आयोजीत राष्टी नमूना सर्वेच्षण के 75 दवर में परियारोधारा सिच्छा जिसना मंदेतों भोग पर खर्च को लेका सर्वेच्षण किया गया था अब चर्चा करते हैं रिपोर्ड के प्रमुक बिंदों उपर पूर प्रात्मिक और उसके उपर के अस्तर पर लगभग 20% 6 चात्राएं 21% चात्र और 19% चात्राएं निजी कोचिंग ले रहे थे माद्मिक अस्तर पर निजी कोचिंग लेने वालों की संख्या अधिक्तम चात्रों का 31% और चात्राओं का 29% था निजी कोचिंग की फीज माद्मिक और उचत्र माद्मिक विद्याले में सिच्छा की कुल लागत का लगभग 20% है रिपोर्ड के अनुसार पस्चिम मंगाल जैसे राज्जी में चात्र चात्राएं वास्तों में अपने निजी कोचिंग पर अधिक खर्च करते हैं अब आगे बात करते हैं निजी कोचिंग से सम्मंदित प्रमुख मुद्दों पर स्कूली सिच्छा के साथ निजी कोचिंग सिच्छा पर लागत में व्रिद्धी कर देती है मादमिक स्कूल के विद्यार्थियों के सिच्छा पर आउसात अवार्सी गवे 9,013 रुपए है जिसमें से 4,078 रुपए नेमित स्कूली फीज की रूप में खर्च होता है विद्याले अस्तर पर सहरी और उच जातियों के बच्चे निजी कोचिंग का अधिक उप्योग करते हैं अन्सूचि जनजात समधायों में सिर्व 13 तसमत 7 प्रस्तत ग्रामी लड़के और लड़कियों की तुलना में सहरी उच जात के 22 प्रशंट से अधिक बच्चे निजी कोचिंग लेते हैं छात्रों को पहले से ही स्कूल से प्रतेग विसे के लिए हूमवर्क मिल जाता है और अगर उन्हें कोचिंग कच्चाओं से भी हूमवर्क मिलता है तो उन्हें अतरिक्त हूमवर्क के कारण बोज महसूस करते हैं कोचिंग संस्थान द्वारा परतेक छात्र के लिए एक ब्यक्तिकात अध्यन पैटर्न का पालन करने और स्कूल द्वारा परतेक कच्छा के लिए एक सामान्य पैटर्न का पालन करने में बच्चे दुविदा में पढ़ आते हैं कोचिंग संस्थानों में बोर्ड परिच्छा, परवेश परिच्छा और प्रतियोगी परिच्छा के लिए छात्रों को तयार कर परस्पर पतिसपरधा कराने से बच्चों में चिंता और परिच्छा के प्रति तनावत्पन होता है कोचिंग संस्थान में बिभिन स्कूलो या सिच्छा बोर्ट के बच्चे समलित होते हैं सभी स्कूलो या बोर्ट का सिच्छा पैटर्न एक जैसा नहीं होता है फ्रतेक छाटर की और धर्णात्मक समझ को लेकर अपनी समस्थाई होती हैं निजी कोचिंग के प्रत रुजहान में व्रिद के कारण स्कूली सिच्छा की निम्द गोड़ता के कारण अधिक संक्या में छात्र निजी कोचिंग और टूशन पर निर्भर हो रहे हैं माता पिता द्वारा विशेशकर ग्रामीड छेत्रों में अपनी सहायक सिच्छक की भुईमका को विभिन कारणों से नहीं निभापाने के कारण वे अपने बच्चों को निजी कोचिंग टूशन पर भेजना प्रारम कर देते हैं सूचना केत्रित पाट्रम और अटने की प्रवित्ति निजी कोचिंग को बढ़ाओ देने वाले प्रमुक कारण हैं सहरी छेत्रों में माता पिता सैच्छिक और आर्थिक रूप से अपेच्छा करित बैतर इस्तित में होते हैं जिसके कारण वे निजी कोचिंग की लागत वहन करने के श्तित में होते हैं सामाजिक प्रतिष्ठा जैसे मुद्दो के कारण मध्यम्बर के माता पिता पर सामाजिक दबाओ और अपने बच्चों को उपेच्छा के मामले में अपराद की भावना के करनर भी निजी कोचिंग को पढ़ाओ मिलता है एकल परिवार और दोरी आय की परिगतना में बिर्ध के कारण आय में योम बचत में ब्रिध ने बच्चों को टूशन केंद्रों पर भेजने के लिए प्लेरित किया है ग्रामीड छित्रों में परिवारों की कमजोर आर्थिक इस्तिति माता-पिता की सिच्छा और आकांचाओं का निम नस्तर तथा निजी कोचिंग केंद्रों की सीमि संख्या ऐसे छित्रों में निजी कोचिंग के कम अनुपात के कुछ प्रमुक कारण है इस प्रकार निजी कोचिंग की बढ़ती प्रवित्ती सामाजी कार्थिक विकास की प्रवित्त से मेल खाती है केवल केरल जहां ग्रामीड और सहरी छेत्र सामाजी विकास के समान अस्तर पे हैं वहाँ निजी कोचिंग प्राथ करने में कोई भगोली का सवानता नहीं दिखाई देती है अब बात करते हैं नई सिच्छाणीत योम निजी कोचिंग पर कोचिंग संस्कित को प्रसान करने के बजाए नियमित रूप से मुल्यांकन पर ध्यान केंदित कर राश्टी सिछानीत 2020 स्कूली बच्चों को निजी ट्यूशन और कोचिंग अच्छाओं से दूर रखना चाहती है नई सिछानीत में CBSC बोर्ड परिच्चाओं को और अधिक लचीले बनाने का प्रावधान किया गया है जो एक बच्चे की आधारभूत छमताओं और दश्टाओं का परिच्छन करेगी अगर नई सिछानीत को ठीक से क्रियानवन किया हो जाता है तो केवल वे ही संस्थान सपल होंगे जो अपने सिछकों को नए पार्टिक्रमों और द्रिश्ट कोड में प्रसिछित करेंगे अभी अधिकतर कोचिंग संस्थान मिज्ञान और गडित तथा परिच्छा में अंक बृद्र पर ही अधिक केंद्रित है अब चर्चा करते हैं आगे किराह पर कोचिंग संस्थानों की कारण प्रणली को नियंत्रित करने है तू कोचिंग संस्थानों की संचालन के लिए नियुनतम मानक पदान करने वाले नियुमों योजना को लागू करने सरकार को भी नियमन पर जोड़ देने के आ सकता है वर्तवान में कोचिंग उद्दोग एक बहुत बिर्दिकर चुका है और स्कूल सिछा पढ़ाली के लिए चिनोती बन चुका है अगर वीडियो से कुछ भी जानकारे मिले तो वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों में सेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यबाद